शहर से सटे कानवा गाओं में इस्थित पुलिस थाने की इमारत को आग लगने से कीमती समान और गाड़ियां जलकर राख हो गई मोके पर पहुँची दमकल व्युहा की गाड़ियों ने बड़ी मुश्किल से आग पर काबू पाया घड़ना मरे जानकरी देते हुए डियस्पी हरक्रिशन सिंग ने बताया कि किसी किसान दोरा खेतों में नाड़ को आग लगा देने के कारण आग ने पुलिस थाने की इमारत को भी अपनी चपेट में ले लिया इसके कारण इमारत के अंदर खड़ी गाड़ियां और कीमती समान जलकर राख हो गया उन्होंने कहा कि हाला कि ये पुलिस थाना सदर का पुराना काराले था और मोक्य पर यहां कोई भी पुलिस कर्मी यानने लोग मजूद नहीं थे नहीं तो जानमाल का कोई बड़ा नुकसान हो सकता था उन्होंने किसानों को भी अपील की कि खेतों की नाड को आग लगाना बंद करें जैने किसाना किसि नाड का अग लाई हूई जैदे करके जड़ा इना अग पैगी कि दोड़ा ने दिश्क ते करीब घड़ा जैने सद्टिए अग उगिए थी तबाव सेफ़ औरी और अगे करीब खड़ियाने के दो ट्राक ने दो तेने कारा ने आटो बगेरा ने ओ सब्सक्राइब अपना सड़के स्वाव हुआ है जेदे सब्सक्राइब कर रहे हैं ते जिस कसानने नाड़नु अगले यह थे खलाफ पर्चा भी दर्ज करांगे जो भी बंदी कुनूनिया करवाई सब्सक्राइब कर रहे हैं तो मैं फिस दबारा तो टे चैनल दे मादे मरा इपेंती करदा के नाड़नु अगलावनी बंद करो ता जो को नक्सान ना हो सब्सक्राइब तो मैं पता जोई कर रहे हैं किसान अगल अगलाई थी फिरहाल सनु अगला आ रहे हैं साठा साथा मेन मक्सद आपन आगटे कबू करना फायर पर गेड़नी दो गडियां आगई ने इसाठे बाकी सारा साप भी आ गया थे यह थे जड़ा अपना अगलों बिया रहे हैं उन सिद्धा वाइट मेरिकल कोलेज आओ लाज कराओ सलारिया तो अपना हाथ तो अने दुख से हाज रहे हैं धन्यवाद